Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ghatank. आज शुरू करेंगे हम लोग ghatank. तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग ghatank के basic concept के बारे में बात करेंगे, यानी कि ghatank में जो है जितने भी farmule यूज होते हैं उन सभी को देखेंगे। जब हमें farmule याद हो जाएंगे, ज़्यादा कठिन भी नहीं है, बहुत ईजी होता है। जब सारे farmule याद हो जाएंगे, जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो कोई भी क्वेश्चन जो है इतना टफ नहीं लगता है और इसके farmule भी बहुत ईजी हैं। तो सबसे पहले हम लोग जो है इसके basic concept के बारे में बात करें। कुछ है इसके basic concept जो कि हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला जो है वो है गुणा का नियम। गुणा का नियम, इसमें क्या होता है कि अगर दिया हुआ है a के power m गुणे a के power n, अगर इस फॉर्म में दिया हुआ है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं a to the power m plus n। इसको हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं। यानी कि जब आधार, ये आधार होता है और ये ghatank होता है, ghat होता है, ठीक है। जब आधार same हो और गुणे का निशान हो, यानी कि दोनों का आपस में गुणा हो रहा हो, तो घातें जो है आपस में जुड़ जाती हैं, यानी कि a के power m plus n। जैसे अगर हम एग्जाम्पल दें, जैसे मान लीजिए अगर हमने कहा three to the power two into three to the power four, तो देखिए अब यहाँ पर जो है तीन और तीन आधार same है, तो इसको हम लोग जो है इस फॉर्म में अगर लिखें तो इसको लिख सकते हैं। यहाँ पर आधार हमने लिखा, आधार same है तो यहाँ पर हमने आधार तीन लिखा और ये और ये दोनों ghat जो है आपस में जुड़ जाएगा, यानी कि दो धन चार हो जाएगा और इसको हम लोग लिख सकते हैं चार दो छः, यानी कि three to the power six हो जाएगा। क्लियर? यानी कि इस फॉर्म को हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं। ये गुणा का नियम है। दूसरे नियम की अगर हम बात करें, दूसरा है भाग का नियम। भाग का नियम, देखिए इसमें क्या होता है कि अगर भाग के फॉर्म में दिया हुआ है, जैसे a के power m भागे a के power n, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं, आधार same है तो यहाँ पर हम लोग आधार लिखेंगे और यहाँ पर जो है घातें जो है घट जाती है, यानी कि a to the power m minus n, यानी कि इस फॉर्म को जो है हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं। इसको जो है आप ऐसे भी लिख सकते हैं, a के power m upon a के power n, यही रूप है। तो इसको जो है अगर हमें इस फॉर्म में लिखना है तो हम लोग a के power m minus n लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला नियम देखते हैं। अगला है ghat पर ghat.
देखिए ghat par ghat, इसका क्या मतलब, जैसे मान लीजिए कि अगर हमने कहा a के power m के power n और इसके Power जो है x, यानी कि a के power m पूरे के power n और इन पूरे के Power जो है x, ठीक है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, a के power m into n into x, यानी कि घातों का जो है आपस में गुणा हो जाएगा, ठीक है। यानी कि a के घाते m गुणे n गुणे x, इसको हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे अगर हम एग्जाम्पल दें, जैसे मान लीजिए हमने कहा पाँच के Power दो, इसके Power तीन और इसके Power दो, यानी कि पाँच के Power दो और इस पूरे के Power तीन और इस पूरे के Power दो, ठीक है, इसका मतलब ये होता है। तो अब इसको हम लोग लिख सकते हैं पाँच के घाते दो गुणे तीन गुणे दो, यानी कि दो गुणे तीन गुणे दो, ये हो जाएगा दो तिया छः, छः दूना बारह, यानी कि पाँच के Power जो है बारह। इसको हम लोग इस फॉर्म में जो है लिख सकते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर हम लोगों ने तीन नियम देखा, गुणा का नियम, भाग का नियम और घात का नियम। आप सभी लोग नोट कर लिए होंगे ये सारे नियम। चलिए अगला नियम की अगर हम बात करें, अगला नियम है नंबर फोर, घात का शून्य होना। घात का शून्य होना, इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमने कहा a to the power zero, a के Power zero, तो यहाँ पर आधार a है, घात जीरो है, तो जब किसी भी आधार का घात जीरो होता है तो इसका मान सदैव एक होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हमने कहा फाइव के Power जीरो, तो यहाँ पाँच के घाते जीरो है, इसका मान जो है एक होगा। या फिर मैंने कहा एक सौ बीस के Power जीरो, तो अब यहाँ एक सौ बीस के Power जीरो है तो इसका भी मान जो है एक ही आएगा, चाहे आधार कितना भी बड़ा हो, अगर घात जीरो है, शून्य है, तो इसका मान सदैव जो है एक आता है। क्लियर? तो ये जो है शून्य घात का जो है शून्य का होना का नियम है। चलिए अगला नियम देखते हैं, नंबर फोर, घातों का द्विपक्षी होना। घातों का द्विपक्षी, इसका मतलब जैसे मान लीजिए हमने कहा a to the power m बराबर b, तो इसको जो है अगर हम लोग लिख सकते हैं क्या, जब घात को हम लोग इधर लाएंगे, मान लीजिए घात ये जो, अ, यहाँ पर आधार a है और ghat m है, इस घात को हम लोग इस साइड लाना है हमें, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं a के a बराबर b के Power एक बटे m, b के Power एक बटे m, इसको हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं। यानी कि जब घात का पक्षांतर होता है, जब घात को हम लोग पक्षांतर करेंगे, इधर करेंगे, तो ये जो घात है इस वाले आधार पर जब चढ़ेगा तो इधर से इधर आएगा तो ये उल्टा हो जाता है, यानी कि व्युत्क्रम हो जाता है। तो इधर m है यानी कि m बटे एक है, तो जब इधर आएगा तो ये b के Power एक बटे m हो जाएगा, यानी कि इस फॉर्म में। अगर हम एग्जाम्पल दें तो जैसे मान लीजिए हमने कहा सेवन के Power फाइव बराबर नाइन। अब यहाँ पर इस घात को हमें इधर अगर ले जाना है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं सेवन बराबर नौ के घाते एक बटे पाँच, हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं। जब पाँच घात इधर आएगा तो एक बटे पाँच हो जाएगा। इन सभी का जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वहाँ पर जो है हमें समझ में आएगा कि कहाँ पर जो है कौन सा सूत्र लगाना है। फिलहाल यहाँ पर ये सारे चीज़ें जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि ये जो है होता कैसे है, ठीक है। चलिए और अगला अगर हम नियम की बात करें तो अगला है व्युत्क्रम का नियम। जैसे अगला नियम है नंबर फाइव, व्युत्क्रम का नियम। व्युत्क्रम का नियम, इसमें क्या होता है, जैसे मान लीजिए हमने कहा a ke power m बराबर b। अब यहाँ पर a ke power m बराबर b लिया, दिया हुआ है। अब घात को अगर हमें पक्षांतर करना है, यानी कि ये जो घात है इसको हमें इधर करना है, तो ये जो है व्युत्क्रम हो जाता है। जैसे इसको हम लोग लिख सकते हैं a बराबर b, अब इस घात को पक्षांतर करना है यानी कि घात जो है इस आधार पर हमें चढ़ाना है, तो b के Power जो है एक बटे m हो जाएगा, यानी कि इसको हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं। क्लियर। जैसे अगर हम उदाहरण दें, जैसे मान लीजिए हमने कहा सात के Power पाँच बराबर नौ। अब इस घात को अगर हमें पक्षांतर करना है, इसके ऊपर लाना है, यानी कि इस आधार के ऊपर इस घात को चढ़ाना है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं सात बराबर नौ के घाते एक बटे पाँच। ठीक है, इसका इस्तेमाल कब होगा, जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वहां पर हमें समझ में आएगा कि कब जो है कौन से सूत्र का प्रयोग करना है। फिलहाल ये सारी चीजें जानना हमारे लिए बेहद जरूरी है। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए इसी को जो है एक और फॉर्म में लिख सकते हैं, जैसे मान लीजिए हमने कहा ए टू the power एक बटे एम, मान लीजिए अब यहाँ m के बजाय एक बटे एम दिया हुआ है और यहाँ पर बराबर b दिया हुआ है, तो इसको हमें लिखना है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं a बराबर, जब ये घात पक्षांतर होगा इधर तो b के पावर, अब ये व्युत्क्रम होगा तो ये ऑलरेडी एक बटे m है, तो एक बटे m का उल्टा अगर हम करेंगे तो m बटा एक हो जाएगा, यानी कि b के पावर हो जाएगा m। Clear, समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से जो है घात का पक्षांतर होता है, यानी कि जब घात पक्षांतर होगा तो दूसरी तरफ जा करके घात जो है वो व्युत्क्रम हो जाएगा, यानी कि उल्टा हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगला नियम अगर हम देखें, अगला नियम है नंबर सिक्स, घातों का द्विपक्षीय होना। घातों का द्विपक्षीय होना। देखिए इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमने कहा a to the power m बराबर a to the power n। अब यहाँ पर आप एक चीज़ देख रहे हैं कि इधर भी आधार सेम है और इधर भी आधार सेम है। जब दोनों तरफ आधार सेम है तो हम लोग जो है दोनों तरफ का कंपेयर करते हैं, तुलना करते हैं, और आधार के बराबर आधार यानी कि आधार तो बराबर है ही, तो जब आधार बराबर होता है तो घातें भी बराबर होती है। यानी कि ऐसे कंडीशन में जो है होता क्या है कि जब a बराबर a है, दोनों तरफ आधार सेम है, तो घात यानी कि m बराबर n ये होता है। ठीक है, इसी में एक और कंडीशन आती है कि अगर a to the power m बराबर b to the power m, अब देखिए यहाँ पर घात सेम है, इधर भी घात m है और इधर भी घात m है, लेकिन आधार जो है ये बराबर नहीं है। तो जब घातें बराबर होती है तो आधार भी आपस में बराबर होता है, तो ऐसे में जो है a बराबर b ये होता है। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जब आधार बराबर होता है दोनों तरफ का तो घातें बराबर हो जाती है, जब घातें बराबर दी गई होती है तो हम लोग आधार को बराबर कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों ने जो है छह नियम देखे, कुछ और भी नियम है उसे भी हम लोग देख लेते हैं। जैसे, जैसे मान लीजिए हमने कहा a to the power minus m, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं एक बटे a to the power m, इसको हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं। अगर कहा जाए एक बटे a to the power minus m, अगर इस फॉर्म में दिया हुआ है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं a ke power m।
ये कैसे हो रहा है, देखिए माइनस Power में जो है अगर ghat में जो है माइनस है तो इसको हम लोग जो है एक बटे के रूप में लिख सकते हैं, और जब ये बटे के नीचे आएगा तो ये जो माइनस ghat है ये माइनस जो है हट जाता है, तो यहाँ पर हो जाएगा एक बटे ए के power m, ठीक है। अगर यहाँ पर एक बटे ए के Power माइनस एम दिया हुआ है तो इसको भी हम लोग उल्टा करेंगे, तो जब उल्टा करेंगे तो यहाँ पर जो माइनस है ये माइनस जो है यहाँ से हट जाएगा। कहने का मतलब अगर माइनस में दिया हुआ है तो जब हम लोग उल्टा करते हैं तो वहाँ से माइनस हट जाता है। जैसे कि अगर यहाँ पर माइनस दिया है, इसको जब हम लोग पॉजिटिव बनाएंगे तो इसको उल्टा कर देंगे, यहाँ पर जब हम लोग इसको उल्टा कर देंगे तो जब ये नीचे आ जाएगा तो यहाँ से माइनस हट जाएगा। या फिर ये भी दे सकता है, यहाँ पर माइनस ना दे करके प्लस भी दे सकता है। जैसे यहाँ पर अगर दे दे a to the power m, तो इसको अगर बटे के फॉर्म में आपको लिखना है तो इसको आप लिख सकते हो एक बटे a to the power minus m, इसको आप ऐसे लिख सकते हो। या फिर जैसे मान लीजिए कि अगर दे दिया एक बटे a to the power m, यहाँ पर माइनस नहीं दिया हुआ है, ये ध्यान दीजिएगा, तो इसको जब आप उल्टा करोगे तो ये हो जाएगा एक, ये हो जाएगा आपका a to the power minus m, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ध्यान देना है कि कैसे हो रहा है। जब उल्टा होगा तो जो साइन होगा, बस इतना याद रखना है कि जब उल्टा होगा, व्युत्क्रम होगा, तो जो भी चिन्ह रहेगा प्लस का माइनस हो जाएगा और माइनस का प्लस हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों ने जो है जितने भी ghatank में प्रयोग होने वाले हैं लगभग सारे सूत्र देख लिए, तो आपको याद भी हो गया होगा, आपने सारा नोट भी कर लिया होगा। एक बार जो है आप लोग इसे याद कर लीजिएगा। यहाँ पर जो है इसका उदाहरण भी देख लीजिए ताकि जो है क्लियर हो जाए, अगर कोई भी थोड़ा मोड़ा डाउट रह गया तो। जैसे मान लीजिए हमने कहा यहाँ पर पाँच के Power माइनस तीन, देखिए a ke power माइनस एम, तो हमने कहा पाँच की घात जो है माइनस तीन, इसको जब हमें उल्टा करेंगे यानी कि अगर ये माइनस हमें हटाना है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं एक बटे पाँच की घाते तीन, और इसको हम लोग लिख सकते हैं पाँच पच्चीस पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, यानी कि ये हो जाएगा इसका मान एक बटे एक सौ पच्चीस, ठीक है। इसी तरीके से इसको आप लोग लिख सकते हैं, जैसे मान लीजिए हमने कहा एक के घाते, इसी को अगर हम कहें कि पाँच के Power जो है माइनस तीन अगर ऐसे हो जाए तो इसको हम लोग लिख सकते हैं, अगर इसे हल करना होगा तो माइनस तीन ghat है तो माइनस तीन ghat तो हम लोग हल नहीं कर सकते हैं, इसको हमें पॉजिटिव बनाना पड़ेगा। तो जब हम लोग इसको ऊपर ले जाएंगे, इसका व्युत्क्रम करेंगे तो ये ऋण जो है यानी कि जो माइनस है ये हट जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा पाँच के Power तीन। देखिए यहाँ पर एक बटे माइनस एक बटे ए के Power माइनस एम बराबर a ke power m, ठीक है, तो इसका मान हो जाएगा एक सौ पच्चीस। इसी तरीके से ये भी जो है वैसे ही हो जाएगा। अगर इसके a ke power जैसे मान लीजिए पाँच के Power तीन है तो अगर हमें इस फॉर्म में लिखना है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं पाँच के Power माइनस तीन, ठीक है। वैसे ही इस फॉर्म में अगर दिया है और इस फॉर्म में लिखना होगा, जैसे मान लीजिए हमने कहा कि एक बटे पाँच के Power तीन अगर ऐसे दिया है तो इसको हम लोग लिखेंगे अगर ऐसे तो ये हो जाएगा पाँच के Power माइनस तीन, ठीक है। तो सारे उदाहरण भी आपको क्लियर हो गए होंगे। कहाँ पर किसका प्रयोग कैसे करेंगे, जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वहाँ पर जो है सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। तो आज की इस video में बस इतना ही, और जितने भी farmule, जितने भी नियम यहाँ पर हम लोगों ने देखा, सारा जो है आप एक बार पढ़ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। अगली video में जो है हम लोग इस पर आधारित क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, video अगर आपको पसंद आया है तो video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपको चैनल पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जो भी video जाए उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और अपना फीडबैक हमें कमेंट में ज़रूर दीजिएगा कि आपको video कैसा लगा। अगर कहीं पर कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इससे हमें पता लगता है कि क्या प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ पर क्या दिक्कत है, ताकि और भी बेहतर करने की कोशिश किया जाता है। तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका लाइक हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे नए video में। Thank you.